Welcome dear students, on demand आप सभी की मिशन बुनियाद या एंट्रेंस एग्ज़ाम का लेवल फर्स्ट यानी क्वेश्चन बुकलेट जो है वो हम सही से आपको answerkey प्रस्तुत कर रहे हैं। लाइव सेशन के अंदर काफ़ी बच्चे ऐसे थे जो इतना टाइम नहीं दे सकते थे या फिर उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि कौन से प्रश्न का कौन सा उत्तर है, इसीलिए हम लेकर आए हैं ये वीडियो जिसके माध्यम से आपको समझ आएगा कि कौन सा उत्तर कौन से प्रश्न कौन सा क्या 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 है। तो अभी करते हैं पहले सबसे पहले स्टार्ट कि दो घंटे का ये एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा एग्ज़ाम गया था, बहुत ही इजी प्रश्न थे। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों का एग्ज़ाम बहुत अच्छा हुआ है। तो इस बुकलेट में आ, मैंने आ, डी जो सेक्शन है उसको सॉल्व किया है, डी सेक्शन को सॉल्व किया है और आ, इसके अंदर बच्चे ने जो भेजा है उसको स्टेप वाइज नहीं भेजा है, इसलिए मैं आ, आप लोगों को इसको स्टेप टू स्टेप जो है आपको बताऊंगा। आ, तो जैसे ही हमारा पेज नंबर वाइज है वो आ, उसके माध्यम से हम इसे करेंगे। तो सबसे पहले इस पेज में पच्चीस नंबर प्रश्न है, आपको प्रश्न पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एक कमरे की लंबाई पंद्रह मीटर है, इसे पिचहत्तर सेंटीमीटर चौड़े कालीन के साथ पच्चीस रुपये प्रति मीटर की दर से बिछाने की लागत छः हज़ार रुपये है। कमरे की चौड़ाई ज्ञात करनी है और इस पच्चीस नंबर सवाल का उत्तर जो है, इसकी जो चौड़ाई है वो डियर स्टूडेंट्स आएगी आठ मीटर। इसका ऑप्शन बी करेक्ट होगा, आठ मीटर इसका आंसर आएगा। अगला सवाल है, Sapna earn चौबीस हज़ार per month, she spend seven upon eight of her income and deposit rest of the money in the bank. How much money does she deposit in the bank each monthly. यानी क्या है, सपना हर महीने चौबीस हज़ार रुपये कमाती है और वह अपनी आय का सात बटा आठ भाग खर्च कर देती है और शेष धन को बैंक में जमा कर देती है। तो बैंक में कितना वो धन जमा करती है वो हमें बताना है। तो बैंक में जो धन जमा करती है वो है तीन हज़ार रुपये। क्या आता आएगा इसका आंसर? तीन हज़ार रुपये, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अगला सवाल सत्ताईस नंबर है, रोहित को एक गोलाकार पार्क का एक पूरा चक्कर लगाने में चार सही एक बटा पाँच या चार बटा पाँच मिनट समय लगता है। पंद्रह चक्कर लगाने में उसे कितना समय लगेगा? इसका आंसर आएगा एक घंटा बारह मिनट। एक घंटा बारह मिनट बी ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला सवाल, एक कार छियासठ सही दो बटा तीन किलोमीटर प्रति घंटे की समान गति से एक निश्चित दूरी तय करती है। यह नौ घंटे में कितनी दूरी तय करेगी हमें बताना है और इसका ऑप्शन आएगा नौ सौ किलोमीटर। नौ सौ किलोमीटर इसका ऑप्शन आएगा। और सॉरी, प्रश्न नंबर अट्ठाईस, अट्ठाईस का इसमें गलत लिखा गया है, छह सौ किलोमीटर आना चाहिए, नौ सौ का तो ऑप्शन ही नहीं है।
बी ऑप्शन आएगा 600 किलोमीटर। ठीक है, ये मिस्टेक वाइज हमसे लिखा गया है 900 किलोमीटर, लेकिन 600 किलोमीटर इसका आंसर आएगा। अगला सवाल, एक संख्या और उसके व्युत्क्रम के बीच का अंतर एक बटा दो है तो संख्या क्या होगी? तो इसका minus upon one upon two आएगा, माइनस वन अपॉन टू आएगा, सी ऑप्शन। अगला सवाल, एक समकोण त्रिभुज का कर्ण सत्रह है और एक भुजा आठ है, दूसरी भुजा की लंबाई ज्ञात करनी है और उस भुजा की लंबाई आएगी थर्टी एट नंबर फिफ्टीन, पंद्रह, ए ऑप्शन। उनतालीस नंबर सवाल है, एक षटभुज के कोणों का योग 720 डिग्री होता है, प्रत्येक आंतरिक कोण का को ज्ञात करना है, यानी अंदर का कोण, प्रत्येक कोण कितने डिग्री का बनेगा, तो वो बनेगा 120। उनतालीस नंबर का ए आएगा 120। अगला सवाल, एक मोटरसाइकिल की कीमत पिछले साल रुपये चौंतीस हज़ार रुपये थी और इस साल इसमें बीस परसेंट की वृद्धि हो जाती है, तो मोटरसाइकिल की कीमत ज्ञात करनी है। तो जब वृद्धि हो जाती है तो इस मोटरसाइकिल की कीमत चालीस हज़ार आठ सौ रुपये हो जाती है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आएगा। अगला सवाल, वर्ग अंतराल हमें दिया गया है, क्लास इंटरवल्स एज दिया गया है, नंबर ऑफ पर्सन व्यक्तियों की संख्या दी गई है। पहला इसका प्रश्न बनता है वर्ग अंतराल बीस पच्चीस, यानी बीस और पच्चीस का जो व्यक्तियों की संख्या है वो बयालीस, बीस और पच्चीस की बीस बनती है और तीस और पैंतीस की भी बीस बनती है, तो इनका अंतर बताना है यानी घटा बतानी है, तो बीस में से बीस गए जीरो, तो ऑप्शन ए इज करेक्ट. अगला सवाल, यदि नौ लड़कियां तीन घंटे में 135 मालाएं तैयार कर सकती है तो एक घंटे में 270 मालाएं तैयार करने के लिए कितनी लड़कियों को आवश्यकता होगी होगी? तो इसमें 54 लड़कियों की आवश्यकता होगी, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला सवाल है, अनिल एक काम को पाँच दिनों में और अंकुर चार दिनों में कर सकता है, उन्हें वही कार्य करने में कितना समय लगेगा यदि एक साथ वो काम करें तो? इस टाइम अगर वो दोनों साथ में काम करें तो दो सही दो बटा नौ डेज लगेंगे, ए ऑप्शन इसका करेक्ट होगा। अगला सवाल, एक वस्तु पर आठ सौ चालीस रुपये अंकित है और उसे सात सौ चौदह रुपये में बेच दिया जाता है, तो छूट कितने प्रतिशत हुई है वो हमें बताना है। तो इसमें छूट जो है वो चालीस प्रतिशत, सॉरी फोर्टी फर्स्ट सवाल है, मैं बताता हूँ इसका आंसर। इकतालीस नंबर सवाल का उत्तर है पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत की छूट हुई है, बी ऑप्शन इसका करेक्ट आएगा। अगला सवाल है, वस्तु की कीमत पंद्रह हज़ार पाँच सौ थी और इसकी मरम्मत पर पाँच सौ रुपये लग गए, यानी सोलह हज़ार रुपये की वो वस्तु अब बन गई हमारे लिए। यदि इसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो विक्रय मूल्य ज्ञात करना है और इसका विक्रय मूल्य अठारह हज़ार चार सौ होगा, ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला सवाल फोर्टी थर्ड, राकेश एक कार्य को बीस दिनों में कर सकता है, वह चार दिनों में कितना काम कर सकता है वो हमें बताना है। तो चार दिनों में राकेश जो है वो एक बटा पाँचवां भाग कर सकता है, ऑप्शन नंबर जो है ए करेक्ट होगा। अगला सवाल, रोहन छह दिनों में एक पेंटिंग का एक बटा तीन भाग बना सकता है, पेंटिंग को पूरी करने में उसे कितने समय लगेगा वो हमें बताना है। तो इसका सवाल का आंसर आएगा अठारह डेज। अठारह डेज के अंदर वो इस पेंटिंग को कंप्लीट कर सकता है। अगला सवाल, एक आदमी 24 मीटर पूर्व की ओर जाता है और फिर 10 मीटर उत्तर की ओर जाता है, वह प्रारंभिक स्थिति से कितनी दूर है वो हमें बताना है। प्रश्न नंबर तेरह है और तेरह नंबर प्रश्न का उत्तर है सी 26 मीटर। अगला सवाल, हमें तालिका दी गई है, अवलोकन में ग्रुप्स दिए गए हैं, यानी रक्त समूह है A B O B O and A B दिया गया है और विद्यार्थियों की संख्या दी गई है। जैसे ए ब्लड ग्रुप नौ बच्चों का है, बी ब्लड ग्रुप छः बच्चों का है, ओ ब्लड ग्रुप बारह बच्चों का है, ए बी जो ब्लड ग्रुप है वो तीन बच्चों का है। तो अधिकतम आवृत्ति यानी मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी जो है वो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स बारह है, तो वो ओ पॉजिटिव की है, तो यहाँ सॉरी ओ की है, यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव कुछ नहीं दिया गया, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बारह सही आ जाएगा। अगला सवाल है, एक पंद्रह मीटर लंबी सीढ़ी को एक दीवार के सामने इस प्रकार रखा गया है कि सीढ़ी का पैर दीवार से नौ मीटर दूर है, सीढ़ी दीवार से कितनी ऊंची है वो हमें बताना है, और सीढ़ी यहाँ पे दीवार से कितनी ऊंची होगी, बारह मीटर। अगला सवाल, यहाँ पे इसका कोण बताना है, जो कोण बनता है A O D, A O D कोण को ज्ञात करना, यानी एक्स डिग्री यहाँ पे कितना आएगा, तो यहाँ पे माइनस प्लस करने के बाद में 180 के हिसाब से या 360, यानी इसका चारों ओर कोण बनाया जाए तो 360 का बनेगा, तो 70, 90 और 50 को जोड़कर उसको 360 में से घटा दिया जाएगा और घटाने पर उत्तर प्राप्त होगा 150। तो ये कोण कितने का है, 150 डिग्री का। अगला सवाल, आय और व्यय का अनुपात, ये सवाल अभी तक मैंने किया नहीं है, कल भी नहीं किया था, लेकिन इसे जैसे ही समय मिलेगा करके आपको बताया जाएगा। दसवां सवाल, if the cost price of five bananas, यानी पाँच केलों की लागत मूल्य जो है वो तीन केलों के विक्रय मूल्य के बराबर है, यानी पाँच केले जितने में हमने खरीदा है उसे तीन केले अगर बेचते हैं तो हमें आ, उसके विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य के बराबर रेट मिलेगा, यानी लाभ प्रतिशत ज्ञात करना है, तो लाभ प्रतिशत इसका आएगा डियर स्टूडेंट्स चालीस प्रतिशत, डी ऑप्शन। अगला सवाल, अमन बारह प्रतिशत की दर से साधारण ब्याज पर आठ हज़ार रुपये उधार लेता है और विपिन जो है या विपन जो है दस प्रतिशत प्रति वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर इक्यानवे सौ रुपये ले लेता है। दोनों की धनराशियां बराबर कितने सालों में हो जाएगी, तो इसका ऑप्शन जो है डियर स्टूडेंट आएगा बाईस वर्ष के अंदर, यानी सी ऑप्शन। अगला सवाल, किस राशि पर तीन सही एक बटा तीन या तीन बटा चार प्रति वर्ग की दर से दो सही एक बटा तीन वर्ष में साधारण ब्याज दो सौ दस रुपये लगेगा या होगा, तो इसका आंसर आएगा चौबीस सौ रुपये, यानी ऑप्शन बी।
अगला सवाल, बारह श्रमिकों का एक कार्य पूरा करने में चार घंटा लगता है, लेकिन अगर पंद्रह श्रमिक कार्य करें तो उसे कितना समय लगेगा? तो इसका समय जो बनेगा वो बनेगा, सवाल नंबर पाँच है, इसका आंसर आएगा डियर स्टूडेंट्स तीन मिनट बारह, तीन घंटे बारह मिनट, सॉरी तीन घंटे बारह मिनट। अगला सवाल छः नंबर, एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए छत्तीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना आवश्यक है। एक छात्र था, उसको एक सौ पैंतालीस अंक मिलते हैं और वो पैंतीस अंकों से फेल हो जाता है, तो अधिकतम अंक यानी कुल कितने नंबर की ये परीक्षा थी वो हमें बताना है। तो ये कुल जो है परीक्षा थी पाँच सौ नंबर की, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, रुपये एक सौ चालीस में शर्ट बेचने पर एक व्यक्ति का अपने व्यय का एक बटा सात भाग का नुकसान होता है। यदि इसे एक सौ अस्सी रुपये में बेचा जाता है, एक सौ चौवालीस था पहले, लेकिन अगर इसे एक सौ अस्सी में बेचा जाता तो कितना लाभ इसको होता वो हमें बताना है। सात नंबर सवाल का बारह पॉइंट पाँच प्रतिशत इसका लाभ होता, ए ऑप्शन इसका करेक्ट है। एक पेन को छियालीस रुपये में बेचने पर एक दुकानदार को बीस प्रतिशत की हानि होती है, सॉरी पैंतालीस रुपये को बेचने से एक या अड़तालीस रुपये, मुझे क्लियर दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन आंसर आपको सही बताए जाएंगे क्योंकि हमने पीडीएफ जो है हमारे पास कई आई है, लेकिन इसे सिलेक्ट किया गया। पैंतालीस या अड़तालीस होगा यहाँ पे। तो बीस प्रतिशत अगर उसको लाभ कमाना हो तो उसका विक्रय मूल्य कितना होगा वो हमें बताना है। तो इसका आंसर डियर स्टूडेंट आएगा आठ नंबर सवाल का सेवेंटी टू यानी डी ऑप्शन। अगला सवाल है, ए और B can finish a work in twenty days, यानी ए और बी जो है कार्य को बीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। ए अकेले एक बटा पाँचवां काम को बारह दिन में कर सकता है, यानी एक बटा पाँचवां भाग जो काम है उसको बारह दिन में कर सकता है, तो बी अकेले इसे कितने दिन में कर सकता है? सवाल नंबर है ये पैंतालीस डी का, इसका ऑप्शन, इसका आंसर आएगा थर्टी डेज। अगला सवाल, एक तीन व्यक्तियों की औसत जो है, औसत उम्र जो है साठ वर्ष है, उनकी उम्र का अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार है। इससे सबसे छोटे और सबसे बड़े व्यक्ति के बीच का अंतर बताना है, वो उनकी उम्र का अंतर जो है चालीस साल आएगा। कितना आएगा? चालीस साल आएगा, सी ऑप्शन। ए और बी एक इमारत के फर्श को पच्चीस दिनों में चमका सकते हैं। ए अकेला इस कार्य का एक बटा तीन भाग पंद्रह दिनों में कर सकता है, तो बी अकेले कितने दिनों में इस इमारत का फर्श चमका सकता है वो हमें बताना है। तो इसका आंसर डियर स्टूडेंट्स सैंतालीस का छप्पन सही एक बटा चार आएगा, जिसका ऑप्शन बनता है सी। अगला सवाल, श्री सोनी ने सीमेंट के कुछ बैग खरीदे, प्रत्येक का वजन उनचास पॉइंट आठ किलोग्राम है। यदि सभी बैगों का कुल वजन सत्रह सौ बानवे पॉइंट आठ किलोग्राम है तब उसने कितने बैग खरीदे होंगे वो हमें बताना है। सवाल नंबर बनता है उनतीस, उनतीस नंबर का आएगा छत्तीस बैग।
अगला सवाल है, एक कार चौबीस टू पॉइंट फोर लीटर पेट्रोल में बाईस पॉइंट आठ किलोमीटर की दूरी तय करती है, तो वो एक लीटर पेट्रोल के अंदर कितनी दूरी तय करेगी वो हमें बताना है। तो तीस नंबर सवाल का उत्तर आएगा नौ किलोमीटर, नौ किलोमीटर एक लीटर पेट्रोल में वो चलेगी। यदि बारह मजदूर, इकतीस नंबर सवाल, यदि बारह मजदूर पचास घंटे में एक सड़क बना सकते हैं तो उसी सड़क को चालीस घंटे में बनाने में कितनी मजदूरों की आवश्यकता होगी? इकतीस नंबर सवाल का आंसर रहेगा आपका दस मजदूर की। अगला है बत्तीस नंबर सवाल, दस सेंटीमीटर और बारह सेंटीमीटर लंबाई के विकर्ण वाले एक समचतुर्भुज के क्षेत्रफल की गणना करनी है और इसका क्षेत्रफल आएगा साठ सेंटीमीटर स्क्वायर। इक्कीस नंबर सवाल है, छह पंप एक साथ काम करते हुए एक टैंक को अट्ठाईस मिनट में खाली कर सकते हैं। यदि ऐसे चार पंप एक साथ काम कर रहे हों तो टैंक खाली करने में कितना समय लगेगा? यानी अगर ये छः की जगह चार जो है पाइप हो या टंकी पंप हो तो उसे कितना समय लगेगा, ये हमें बताना है। तो इक्कीस नंबर सवाल का बयालीस मिनट आंसर आएगा, क्योंकि चार पंप कम हो गए ना, तो कम होने पे ज़्यादा टाइम लगेगा। ठीक है, अगला सवाल है, त्रिभुज A B C is a an isocycle triangle, यानी त्रिभुज ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है और जिसमें कोण सी 90 डिग्री है, ए सी 5 सेंटीमीटर है, फिर ए बी हमें ज्ञात करना है। तो 22 नंबर सवाल का उत्तर आएगा पाँच रूट दो। अगला सवाल है, एक चतुर्भुज के विकर्ण की लंबाई 30 सेंटीमीटर है और इसके विपरीत शीर्षों सौ में डाले गए लंबवत की लंबाई 6.8 सेंटीमीटर है और 9.6 सेंटीमीटर है। चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और इस 23 नंबर सवाल का उत्तर आएगा दो सौ छियालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। चौबीस नंबर सवाल है, एक वर्गाकार खेत का क्षेत्रफल 0.5 हेक्टेयर है, इसके विकर्ण की लंबाई ज्ञात करनी है, तो इसे मीटर या सेंटीमीटर में चेंज करेंगे तो मीटर में चेंज करने पे 24 नंबर सवाल का उत्तर बनता है 100 मीटर, ऑप्शन ए। अगला सवाल है 33 नंबर, एक निश्चित समय पर 6 मीटर ऊंचे एक पेड़ की छाया 8 मीटर लंबी बनती है, उसी समय एक खंबे की छाया 20 मीटर लंबी बनती है, खंबे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो खंबे की ऊंचाई डियर स्टूडेंट 6 मीटर आ जाएगी। अगला सवाल है, यदि किसी त्रिभुज की भुजाएँ तीन अनुपात चार अनुपात पाँच के अनुपात में हैं और परिमाप पिचहत्तर सेंटीमीटर है तो प्रत्येक की प्रत्येक भुजा की लंबाई ज्ञात करनी है। तो यहाँ पे 18 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर और 30 सेंटीमीटर इस प्रत्येक भुजा की लंबाई आ जाएगी। तो ये 6 मीटर जो आ, एक निश्चित समय पर 6 मीटर ऊंचे एक पेड़ की छाया 8 मीटर लंबी बनती है, उसी समय एक खंबे की छाया 20 मीटर लंबी बनती है। तो इसका आंसर अलग आएगा डियर स्टूडेंट्स। तो इसको 33 नंबर को ठीक कर लो, इसको सोल्व करके अभी बताऊंगा मैं। ये, ये छः मत कर देना कोई, क्योंकि छाया में फ़र्क हो गया तो अलग अलग है, छाया में फ़र्क होने के बाद इनकी हाइट का भी फ़र्क होगा। ठीक है, अगला सवाल 35 नंबर, यदि किसी घन की सतह का क्षेत्रफल छियानवे वर्ग इकाई है तो उसका आयतन कितना होगा? तो उसका आयतन होगा चौंसठ घन इकाइयाँ, यानी चौंसठ क्यूबिक यूनिट।
अगला सवाल है थर्टी सिक्स, एक बहुभुज के आंतरिक कोणों की माप का योग एक हज़ार अस्सी है तो बहुभुज की कितनी भुजाएं हैं? तो यहाँ पे भुजाएं आठ आएगी सही आंसर में, ऑप्शन डी। एक नंबर सवाल है, इसको आ, एक स्कूल में लड़के और लड़कियों का अनुपात जीरो पॉइंट सॉरी आठ अनुपात पाँच है। यदि लड़कियों का की संख्या 160 है तो विद्यार्थियों की कुल संख्या कितनी है वो हमें बताना है। तो एक नंबर सवाल है तो ये आएगी 416। अगला सवाल है, ए और बी की आयु का अनुपात तीन अनुपात आठ है, छः वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात चार अनुपात नौ होगा। ए की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। तो ए की वर्तमान आयु डियर स्टूडेंट अठारह वर्ष हो जाएगी। अगला सवाल, आठ आदमी एक काम को चालीस दिनों में पूरा कर सकते हैं, यदि दो आदमी और जुड़ जाएं तो उस काम को कितने दिन में कर सकते हैं? ऑप्शन थर्ड का सवाल का आंसर आएगा थर्टी डेज। अगला सवाल है चार number, forty five cows can graze a field in twelve days, यानी पैंतालीस गाय एक खेत को बारह दिनों में चर सकती है, उसी खेत को नौ दिन में कितनी गाय चर सकती है वो हमें बताना है। तो इसके ऑप्शंस जो हैं वो गलत हैं, ये प्रश्न भी रॉन्ग है, नन ऑफ दीज कर सकते हैं इसकी जगह तो सही होगा। अगला सवाल, 120 पुरुषों की एक चौकी के पास 30 दिनों के लिए खाना का प्रबंध है। पाँच दिनों के अंत में पांच व्यक्ति और साथ जुड़ गए, वे शेष प्रबंध पर कितने दिनों का गुजारा कर सकते हैं? तो इस स्थिति में सत्रह नंबर सवाल का जो आंसर बनेगा वो बनेगा, इसका आंसर निकाला नहीं गया है हमारी टीम के द्वारा, लेकिन 25 के करीब इसका आंसर आएगा, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो सकता है। अगला सवाल, सीता सौ पेज का दस्तावेज नौ घंटे में, मीता छः घंटे में और रीता बारह घंटे में टाइप कर सकती है। यदि वे एक साथ काम करते हैं तो उन्हें सौ पेज का दस्तावेज टाइप करने में कितना समय लगेगा? सेम कॉपी दे दिया, हमने भी ऐसा प्रश्न करवाया था। अठारह नंबर सवाल का छत्तीस बटा तेरह घंटे आंसर आएगा। अगला सवाल है, माइनस एक की पावर बीस किसके बराबर है? तो ऑप्शन बी इसका आ जाएगा वन। इसके बाद अगला सवाल बनता है, दिए गए चित्र ए बी समांतर सी डी और कोण ए ओ ए बी 150 डिग्री है और कोण ओ सी डी 120 डिग्री है, तो फिर ए ओ सी कोण को निकालना है। तो ए ओ सी कोण को निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसे पूरा करना पड़ेगा। जैसे इसको हल करते हैं तो इसका आंसर जो है वो हमारे पास आता है ट्वेंटी क्वेश्चन का 90 डिग्री। तो यही था पूरा मिशन बुनियाद का एग्ज़ाम जो हमने सॉल्व कराया है। बहुत आसान आसान प्रश्न थे और लगभग जो हमने करवाया है हमारी बुक से आया है, तो आप सेकंड लेवल में बुक के लिए देरी ना करें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।